नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं सपने में ड्राइविंग करना कैसा होता है। अगर आप सपने में देखते हैं कि आप गाड़ी चला रहे हैं, आप साइकिल ड्राइव कर रहे हैं या आप मोटरसाइकिल ड्राइव कर रहे हैं, तो इसका क्या मतलब होता है और इसका आपके जीवन पर क्या प्रभाव पड़ सकता है। अगर हम स्वप्न शास्त्र की बात मानें तो स्वप्न शास्त्र कहता है सपने हमारे भविष्य का दर्पण होते हैं। सपने हमें बताते हैं कि आने वाले समय में आपके साथ में कौन सी घटनाएँ घट सकती हैं और इन घटनाओं का आपके जीवन पर क्या प्रभाव पड़ सकता है। सपने हर व्यक्ति को आते हैं, चाहे आदमी सपने देखना चाहे या ना देखना चाहे। ऐसे में कुछ सपने शुभ भी होते हैं, कुछ सपने अशुभ भी होते हैं। इन्हीं में से एक सपना होता है जिसमें व्यक्ति किसी यंत्र या किसी गाड़ी को संचालित करता है या ड्राइव करता है। जैसा कि आप सपने में अगर आप अपने आप को मोटरसाइकिल की ड्राइविंग करते हुए देखते हैं या कार की ड्राइविंग करते हुए देखते हैं या आप रथ चलाते हुए या बैलगाड़ी चलाते हुए, कुछ भी आप चलाते हुए या दिशा कर देते हुए किसी भी यंत्र को अपने आप को देखते हैं, तो ये अच्छा शुभ सपना माना जाता है। यह सपना हमें बताता है कि आने वाले समय में हमारी जो मनोदशा है वो काफ़ी बढ़िया होने वाली है, जिसकी वजह से हम अपने जीवन में सही निर्णय ले पाएंगे और आने वाले समय में हमको अच्छे परिणाम भी देखने को मिल सकते हैं। इसके विपरीत अगर आप सपने में देखते हैं कि अगर आप ड्राइव कर रहे हैं और ड्राइव करते समय आपसे कोई दुर्घटना हो जाती है जिसमें आपको या सामने वाले व्यक्ति को चोट वगैरह लग जाती है या उसकी मृत्यु हो जाती है, अगर ऐसे सपने आते हैं तो ये अशुभ सपने होते हैं। इसका मतलब होता है कि आने वाले समय में आपके द्वारा किए गए कार्य आप व्यर्थ सिद्ध होंगे। इसके अलावा आपके द्वारा किए गए कार्य दूसरों के लिए बाधा भी उत्पन्न कर सकते हैं, जिससे आपकी समाज में काफ़ी हानि हो सकती है। ये हानि आपकी आर्थिक भी हो सकती है, सामाजिक भी हो सकती है या आपकी मान हानि भी हो सकती है। ये सपना इस बात की ओर संकेत करता है। वहीं आप किसी गाड़ी को चलाते हैं और वह गाड़ी फर्राटा मारते हुए अपने मंजिल पे आराम से पहुंच जाती है और आप निश्चिंत होकर अपने सफ़र को समाप्त करते हैं। ऐसा अगर आपको सपना आता है तो ये बेहद ही शुभ सपना होता है। ये सपना हमें बताता है कि आने वाले समय में हम जिन भी योजनाओं पर काम कर रहे हैं उसमें हमको सफलता प्राप्त होगी। इसके अलावा हम अपने धुर विरोधियों को भी धूल चटा सकेंगे और अपने कार्य को उसके अंजाम तक पहुंचा सकेंगे। ये छोटा सा वीडियो आपको जानकारी देने में समर्थ रहा होगा, इसलिए कमेंट बॉक्स में जय श्री राम अवश्य लिख दें। Thank you for watching.